गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, आज हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट SOCIAL SCIENCE के चैप्टर नंबर फिफ्थ को पढ़ेंगे। लेसन का नेम है हमारे चैप्टर का नेम ENVIRONMENT। ENVIRONMENT को हम हिंदी में बोलते हैं पर्यावरण। जो हमारे आसपास का जो वातावरण होता है उसी को हम हिंदी में पर्यावरण या फिर ENVIRONMENT कहते हैं। तो हमारे जो सराउंडिंग्स में जितनी भी चीज़ें होती हैं और जितने भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं, सब्सटेंस होते हैं, मटेरियल्स होते हैं, उन सारे को मिला के क्या बनता है, हमारा ENVIRONMENT बनता है, चाहे वो नेचुरल हो या फिर वह आर्टिफिशियल हो। चलिए तो हम अपना चैप्टर शुरू करते हैं। Our environment is formed by everything that around us. जो हमारा ENVIRONMENT है, पर्यावरण है, वह किससे मिलकर बना है? प्रत्येक वस्तु से जो हमारे सराउंडिंग में है, जो हम अपने चारों तरफ देखते हैं। It is where we live work, और वह जहाँ वह होता है जहाँ पे हम रहते हैं और काम करते हैं। It is everything we see and everything we touch, जहाँ पे हम सारी चीज़ों को देख सकते हैं और उन्हें हम टच कर सकते हैं, छू सकते हैं। All living and non living things that surround us including houses, सारी जीवित और निर्जीव वस्तुएँ जो हमारे चारों तरफ हैं, इंक्लूडिंग जिसमें हम घरों को, बिल्डिंग्स को, पीपल्स को, प्ले प्लांट्स को, एनिमल्स को, land, air, water and light makes our environment. जो सारी चीज़ें हैं वह मिलके क्या बनाती हैं, हमारे ENVIRONMENT को बनाती हैं। Do you know that we get four our of our basic needs from our environment? क्या आप जानते हैं कि हम चार जो बेसिक नीड्स हैं वह अपने ENVIRONMENT से प्राप्त कर सकते हैं? फर्स्ट है we get oxygen from air, हम एयर से ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं जिससे हम ब्रीथ करते हैं। We get water from rain, हम रेन से, बरसात से वाटर प्राप्त करते हैं। That flow in lakes, streams and river, जो लेक्स और रिवर्स में बहता है। We get food from plants and animals, हम अपने भोजन को पेड़ पौधे और जानवरों से प्राप्त करते हैं। We make shelter from the wood that we get from the trees, हम शेल्टर बनाने के लिए जो लकड़ी होती है वह ट्रीज से लेते हैं। Our environment is very important to us, जो हमारा ENVIRONMENT है, पर्यावरण है, वह हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। And therefore we should keep our environment clean, इसलिए हमें जो हम, हमारे ENVIRONMENT है उसको क्या करना चाहिए, क्लीन करना चाहिए, साफ रखना चाहिए। But in reality, but reality में क्या है, लेकिन we do don't do this, लेकिन हम ऐसा नहीं करते हैं। We throw waste like empty packets, plastic bags, pencil shavings और केन हेयर एंड there. हम क्या करते हैं, हम इन सब चीज़ों को, जैसे कि खाली पैकेट्स हो गए, प्लास्टिक के बैग, पेंसिल्स की सेविंग्स और केन्स हो गई, इनको यहाँ वहाँ फेंक देते हैं, जिससे हमारा जो ENVIRONMENT है वह डर्टी हो जाता है।
The human activities have lead to environmental pollution. जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे भी बहुत ही ज़्यादा ENVIRONMENT का पॉल्यूशन हो रहा है, उसका प्रदूषण बढ़ रहा है। There are waste that decay but the waste like polythene bags, electronic waste do not decay and cause pollution. कुछ वेस्ट तो ऐसा होता है जो आसानी से विघटित हो जाता है, डिके हो जाता है, लेकिन कुछ वेस्टेज जैसे कि पॉलीथीन बैग्स हो गए, इलेक्ट्रॉनिक वायर्स होते हैं, वह डिके नहीं करते हैं, जिससे क्या होता है, जिससे पॉल्यूशन का वह कारण बन जाते हैं, प्रदूषण का वह कारण बन जाते हैं। फर्स्ट है हमारा पॉल्यूशन क्या होता है, प्रदूषण क्या होता है। तो making our environment dirty and healthy unhealthy for all living beings is called pollution. हम अपने ENVIRONMENT को डर्टी बनाएँ, गंदा बनाएँ और अनहेल्दी बनाएँ लिविंग बीइंग्स द्वारा, तो उसको हम पॉल्यूशन कहेंगे। Pollution is a four type. जो पॉल्यूशन होता है वह चार प्रकार का होता है, air pollution, water pollution, land pollution and noise pollution. First pollution है हमारा एयर पॉल्यूशन। तो वायु प्रदूषण क्या है? तो when harmful gases get mixed with air particles air pollution is caused. जब जो हार्मफुल गैसेस होती हैं, जो जहरीली गैसें होती हैं, वह एयर पार्टिकल्स जो वायु के कण होते हैं उनके साथ मिल जाती हैं, तो उसको हम एयर पॉल्यूशन कहते हैं या वायु प्रदूषण कहते हैं। Different human activities are responsible for air pollution. बहुत सारी जो मानवीय क्रियाकलाप हैं वह एयर पॉल्यूशन के रिस्पॉन्सिबल हैं। They are वह कौन कौन से हैं? Fumes emitted from vehicles such as bus, trucks and cars and taxi. जो फ्यूम्स होते हैं, धुआँ होता है, वह निकलता है वाहनों में, जैसे बस हो गई, ट्रक हो गए, कार और टैक्सी, उससे भी वायु प्रदूषण होता है। Smoke from factories and industry, जो स्मोक निकलता है फैक्ट्रीज और इंडस्ट्री से, उससे एयर पॉल्यूशन होता है। बर्स्टिंग ऑफ फायर क्रैकर्स, जब हम फायर क्रैकर्स पटाखों को जलाते हैं तो उससे जो धुआँ निकलता है उससे भी एयर पॉल्यूशन होता है। Polluted air is bad for all living things. जो पॉल्यूटेड एयर है, जो प्रदूषित एयर है, वायु है, वह सारे जीवित प्राणियों के लिए खराब है। It causes, इससे क्या हो सकता है, एलर्जीज हो जाती हैं, ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स आ जाती हैं लोगों को, एंड स्किन रैशेज हो जाते हैं। Due to polluted air, polluted air की वजह से plants and trees around us can not prepare their food properly. जो प्लांट्स और ट्रीज होते हैं वह अच्छी तरीके से अपने भोजन को नहीं बना पाते हैं। This slow down their growth, जिसकी वजह से वह अपने फूड अच्छे से नहीं बना पाते हैं, उनकी जो ग्रोथ होती है वह रुक जाती है। नेक्स्ट है हमारा वाटर पॉल्यूशन। तो वाटर पॉल्यूशन क्या है? Harmful things that are release in the water bodies causes water pollution. जो हार्मफुल थिंग्स होती हैं, जो खराब सामान होता है, अगर हम उनको वाटर में डाल देते हैं तो उससे क्या होता है, पानी का प्रदूषण होता है।
जो जल है हमारा वह प्रदूषित हो जाता है। How does we water get polluted? वह प्रदूषित कैसे होता है पानी? वाटर गेट पॉल्यूटेड बाय किससे होता है? बाथिंग नहाने से, वॉशिंग क्लॉथ, क्लॉथ को धोने से, and utensil in water body such as river, lakes और वेल्स। जब हम कुओं, झीलों या फिर रिवर्स में, नदियों में जाके नहाते हैं, कपड़े धोते हैं या फिर बर्तनों को धोते हैं, तो उससे जो हमारी रिवर्स, लेक और वेल्स होते हैं वह गंदे हो जाते हैं। Dumping houses household wastage, जो डंपिंग हाउस होल्ड वेस्टेज होता है और फैक्ट्री एंड फैक्ट्री और इंडस्ट्रियल वेस्ट होता है इनटू वाटर बॉडीज़ में हम डाल देते हैं, तो उससे भी हमारा वाटर का पॉल्यूशन होता है। Bathing of animals in ponds और रिवर, जो एनिमल्स नहाते हैं पॉन्ड्स और रिवर में, उससे भी वाटर का पॉल्यूशन होता है। Polluted water causes infection और डिसीजेज। पॉल्यूटेड वाटर से जो प्रदूषित पानी है उससे क्या होता है, हमें इन्फेक्शन और डिसीजेस हो सकते हैं। Some water borne diseases are typhoid and jaundice. Water borne diseases या पानी से होने वाले डिसीजेस कौन से हैं? मेनली टाइफाइड और जॉन्डिस है। Thank you.